दोस्तों, यहाँ पर यूपीपीसीएल में जो 4102 पदों पर भर्ती आई थी, उसको लेकर के यहाँ पर दोस्तों काफ़ी घमासान मचा है विभाग में। और जितने भी यहाँ पर जो छात्र हैं, जो पुराने छात्र हैं, जिन लोगों ने अप्लाई किया था, उन लोगों ने यहाँ पर साथ में युवा मंच के यहाँ पर प्रदेश व्यापी आह्वान पर तकनीकी छात्रों ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि अखबार से लेकर के, सोशल मीडिया से लेकर के, ट्विटर कैंपेन से लेकर के, उनके दरबार से लेकर के दरबार लगता है, वहाँ पर भी जाकर के ज्ञापन दिया और तकनीकी सेवा, तकनीकी भर्ती निकालने की बात की गई। ख़ास तौर से लाइनमैन वैकेंसीज़ को 4000 जो पदों पर भर्ती आई थी 102 पदों पर, उसको बहाल करने के लिए खूब वहाँ पे रिक्वेस्ट भेजा है। आप देख सकते हैं कि युवा मंच के प्रदेश व्यापी आह्वान पर गुरुवार को प्रयागराज, फैजाबाद, मऊ, गोरखपुर, हरदोई, प्रतापगढ़, सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर समेत प्रदेश भर में आईटीआई छात्रों ने यूपीपीसीएल के 4102 पदों पर भर्ती विज्ञापन को लेकर, बहाली को लेकर प्रदेश भर में तकनीकी ग्रेड के रिक्त पदों पर तत्काल ग्रेड के रिक्त पदों पर तत्काल चयन प्रक्रिया शुरू करने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री को संबोधित मांग प्रशासनिक अधिकारियों को सौंपा। प्रयागराज में कार्यक्रम का नेतृत्व युवा मंच के राम बहादुर पटेल के अगुवाई में किया गया। विभिन्न छात्रों के कलेक्ट्रेट में आह्वान हुआ। वहां के युवा मंच के पदाधिकारी पदाधिकारियों ने कहा कि लेकिन इसके लिए रोजी रोटी हर तरह से अवसर खत्म हो रहे हैं। तकनीकी ग्रेड के काम आउटसोर्सिंग और संविदा पर हो रहा है। दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल सही कहा गया है कि जो आउटसोर्सिंग वाला जो सिस्टम है ये बड़ा ही घटिया है। और इसके दोस्तों आपको पता है कि लाइनमैन अभी हर गांव में आपको मिल जाएगा, नौ हज़ार में, आठ हज़ार में काम करने वाले, सात हज़ार में, वो जेई द्वारा रख लिया जाता है। जो भी हल्का फुल्का जो शरीर से ठीक ठाक होता है, जो चढ़ लेता है खंभे में पर तार जोड़ने में एक्सपर्ट होता है, उसको आठ नौ हज़ार की सैलरी दे करके रख लिया जाता है। आपको ऐसे हर गांव में देखने को मिलेगा कि एक गांव में दो दो लाइनमैन हैं और आसपास के चार पांच गांव मिला करके, और जेई उनको लेकर घूमता रहता है। तो इस तरह से ये प्राइवेटाइजेशन जो हुआ है ना, ये एक चुपके से अंदर ही अंदर कर दिया गया है इसकी बहाली, और किसी को भनक भी नहीं लगी। ये भर्ती न होने का, ये भर्ती कैंसिल होने का सीधा सा मतलब है कि गवर्नमेंट कुछ एक्स्ट्रा वहन पैसे खर्च करना नहीं चाहती विभाग में। बिजली की हालत आप देख ही रहे हैं किस तरह से है। अभी आप गांव में जाओगे तो वहाँ पर छः घंटे आठ घंटे लाइट रहती है। इस जिस हिसाब से मनमानी इस विभाग द्वारा किया जाता है, दस हज़ार के बिल को यह बढ़ा करके पचास हज़ार कर दिया जाता है। और एक कच्चे के मकान में अगर छोटा सा घर है, वहाँ पर एक दो तीन बल्ब जल रहे हैं, सी एफ एल जल रहे हैं, और वहाँ पर अगर एक आध फ़ैन भी है तो उसकी बिल जो है महीने में पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार तक आता है। और इसको लेकर अगर कंप्लेन करने को जाता है तो ये विभाग वाले जेई यहाँ का जो एस डी ओ बिल्कुल भी नहीं सुनता है। तो ये भ्रष्टाचार जो है विभाग में ये बिल्कुल भी अक्षम्य है। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि इस पर जो है हम करें। बहाली यहाँ पर, बहाली को लेकर के, क्योंकि ये प्राइवेट सेक्टर के जो लोग हैं, संविदा कर्मचारी जो हैं, लाइनमैन, मीटर रीडर, ये सब क्या करते हैं, लोकल होते हैं, उसी गाँव के निवासी होते हैं, वो मिसयूज करते हैं। वो मिसयूज मतलब कि जो उसका जिससे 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 बनता है, लगाव होता है, उसका से उसका बिल ठीक ठाक बनाते हैं, जिससे थोड़ी दुश्मनी होती है या फिर जिसका नहीं पटता उससे उसका बिल गलत बना करके देता है रिपोर्ट। किसी का बिल हुआ चार सौ बना दिया छः सौ का, किसी का बिल है तीन सौ का बना दिया आठ सौ का, इस तरह से। और कभी-कभी ये क्या करते हैं कि बिल हुआ छः सौ का बना दिए तीन सौ का, बोल दिया उससे कि तीन सौ ही बिल देना है, बाकी जो बिल बचा है ना वो तो मीटर में ही रहेगा, वो अगले महीने वो निकाल लेगा। जैसे कि मान लो किसी का आया आठ सौ मीटर, पाँच सौ बिजली यूनिट बिजली का बिल आया, आया बोला उसने कह दिया नहीं तुम तीन सौ यूनिट का ही दो, उसने तीन सौ यूनिट का बिल बनाया और ढाई सौ का बिल, सॉरी उसने दो सौ यूनिट का बिल बनाया और तीन सौ यूनिट का पैसा ले लिया, ऐसा होता है। तो सौ यूनिट का पैसा उसके पास चला गया, दो सौ यूनिट का बिल चला गया। अगले महीने फिर आया, उसने बोला कि दो सौ यूनिट का बिल बना रहे हैं और उसने बनाया डेढ़ सौ यूनिट का और वहाँ पर पैसा लेके निकल लिया। तो इस तरह से धांधली, भ्रष्टाचार, ये सिर्फ गवर्नमेंट भर्ती ना करने की वजह से। अगर वहाँ पर मीटर रीडर गवर्नमेंट गवर्नमेंट होता, लाइनमैन गवर्नमेंट होता, उसको डर होता नौकरी का, लोग कंप्लेन करते, तो अभी ये लोग डरते भी नहीं है प्राइवेट सेक्टर वाले। तो कहीं ना कहीं एक तरह से बहुत धांधली भ्रष्टाचार हो रहा है। यहाँ पर वैकेंसीज हर हाल में आनी चाहिए, जो लाइनमैन की जो वैकेंसीज थी ये भर्ती हमेशा हर हाल में होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर टी जी टू के जो पद हैं, वैकेंट पद हैं, उसको भी भरना चाहिए। UPRVUNL में राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में भी जो पद खाली हैं वो भी भरना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर लड़के लगातार यहाँ पर प्रिपरेशन तैयारी कर रहे हैं। इलाहाबाद में, लखनऊ में, जगह जगह जहाँ भी यहाँ तैयारी करने का जगह संस्थान है, लोग प्रदेश भर में तैयारी कर रहे हैं। तो ज़रूर ये भर्ती आनी ही चाहिए और कोशिश भी जारी है। आप लोग सपोर्ट करते रहिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और जितने भी छात्र हैं आप लोग अपनी तैयारी बिल्कुल कंटिन्यू रखें। अब तो ये तो फिक्स है कि लोकसभा का चुनाव ख़त्म हुआ है, भर्ती आएगी और कॉन्फिडेंस में आप लोग रहें, भर्ती हंड्रेड परसेंट आएगी।